हेलो स्टूडेंट्स, मैं R N Thakur, reasoning faculty. Students, ये क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा। ये क्वेश्चन बिल्कुल आप पंजाब में पूछा गया क्वेश्चन है, जिसमें कुछ स्टूडेंट का डाउट था ये क्वेश्चन सही है या गलत है, या कुछ स्टूडेंट से क्वेश्चन नहीं बना था। बेटा ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है और क्वेश्चन नहीं बना था उसका कॉन्सेप्ट मैं बताऊंगा जो कितना इजी कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन को बनाने के लिए। बेटा Reasoning का प्रत्येक क्वेश्चन ही इजी है, प्रत्येक क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट ही अगर अच्छा हो तो प्रत्येक Reasoning का क्वेश्चन जितना भी चैप्टर है सारा क्वेश्चन आसानी से बनता है। लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट या आपका टीच करने वाला या आपको गाइड करने वाला अच्छा मिले तो Reasoning बहुत ही ईजी है। बेटा इस क्वेश्चन को देखते हैं, ये क्वेश्चन कैसे बनाएंगे। ये क्वेश्चन जैसे मुझे मिला था एग्जामिनेशन का, बिल्कुल वैसे ही मैंने यहाँ पे रख दिया। देखते हो यहाँ पे जो जैसे मुझे भेजा गया था वैसे ही प्रेजेंट मैं आपके सामने किया, जो बिल्कुल आपको भी क्लियर हो सके। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, जेड है, एन है, प्लस है, एक्स है, टी है, इक्वल है, टी है, जेड है। अब यहाँ पे दिया है Z N plus X T equal to T Z. अब इसकी वैल्यू हम कैसे मानेंगे बेटा, इसको आप डिजिटल को आप सॉरी अल्फाबेट को डिजिट में चेंज कर दो, अल्फाबेट को डिजिट में चेंज कर दो। अब जैसे कि अगर आप देखोगे नॉर्मल में, आप ऊपर देखो थोड़ा सा मेरे ऊपर यहाँ पे देखना, A one B two C three D four E five F six G seven, बिल्कुल जे टेन एलेवन देखते हो, अल्फाबेट का वैल्यू यही होता है, ए से लेके जेड तक क्लॉकवाइज, बिल्कुल आप देखोगे यही होता है। अगर हम इसकी तरह अगर हम यहाँ पे रखें, जेड का वैल्यू 26, एन का वैल्यू 14 प्लस एक्स का वैल्यू 24 देख रहे हो, और टी का वैल्यू 20, अगर इस तरह से बनाओगे तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। उसका ऐसे दिया ही नहीं है, उस जो ये क्वेश्चन का जो वैल्यू दिया है वैसे नहीं बनेगा। तो फिर कैसे बनेगा बेटा, दो टाइप का होता है, एक तो हमारा क्लॉकवाइज क्वेश्चंस दिया जाता है, एक हमारा एंटी क्लॉकवाइज दिया जाता है। जेड को 1 मान लेता है, वाई को 2 मान लेता है, एक्स को 3 मान लेता है, और इस तरह से भी क्वेश्चन दिया जाता है पेपर में। बट यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है वैसे भी नहीं दिया है। क्या किया है यहाँ पे, यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है बेटा, यहाँ पे क्या किया है, एंटी क्लॉकवाइज तो लिया ही लिया है, लेकिन उसमें भी एक वैल्यू छोड़ के लिया है। जैसे जेड का वैल्यू 1 लिया है तो एक्स का वैल्यू 2 लिया है, वी का वैल्यू 3 लिया है, टी का वैल्यू 4 लिया है। देखोगे एक अल्फाबेट को छोड़ के दूसरा वैल्यू लिया है, जेड वन फिर Y two, V three, T four, R five, P six, N seven, L eight, J nine, H ten, F eleven, D twelve और बी थर्टीन। इस तरह से यहाँ का वैल्यू लिया है बेटा। मतलब एक तो anti clockwise value set किया है, वो भी एक अल्फाबेट छोड़ के। अब देखो अगर यहां से इसको यहां प्रेजेंट करो तो आसानी से क्वेश्चन बन जाएगा। अब देखो यहां पे बेटा मैं समझा दूं, यहां पर जेड है और एन है, है ना बेटा, और यहां पे देखोगे प्लस है, एक्स है, टी है, इक्वल है, फिर टी है, फिर जेड है, है ना बेटा, यहाँ पे यही है। अब इसको अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन देखें बेटा तो क्वेश्चन कैसे बनाएंगे, जेड का वैल्यू देखो, जेड का वैल्यू आप इसको रखेंगे, आप एंटी क्लॉकवाइज में एक छोड़ के एक, जेड का वैल्यू वन है और यहाँ पे एन का वैल्यू क्या होगा बेटा, अब यहाँ पर एन का वैल्यू हमारा हो जाएगा सेवन प्लस एक्स का वैल्यू क्या है, एक्स का वैल्यू टू है और टी का वैल्यू क्या है बेटा, यहाँ पे देखोगे टी का वैल्यू फोर है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे, इस दोनों को सम करोगे तो कितना होगा, इसके बराबर होगा, ये बराबर क्या है, टी का वैल्यू देखो चार है, जेड का वैल्यू वन है, इकतालीस है, फोर्टी वन है, तो देखो seventeen plus twenty four is equal to कितना हो जाएगा फोर्टी वन, इन दोनों को सम करो, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमें पता चल गया। उसी तरह से आगे भी देखेंगे। अब यहाँ पे देखो ये तो हमारा एक समीकरण निकल गया। अब यहाँ पे एंड दूसरा समीकरण अलग है, कहता है तीसरा समीकरण अलग है। अब यहाँ पे देखोगे यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पर जेड है और वी है, फिर दिया है यहाँ पे प्लस जेड है और आर है, यहां पर दिया है Z J R, J और आर। अगर आप यहां पे ध्यान दो, अब यहां पे देखो इस दो डिजिट से तीन डिजिट कैसे पॉसिबल है, इस दो डिजिट से तीन डिजिट कैसे पॉसिबल है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है भाई, क्योंकि यहाँ पे तीन डिजिट में हमारा आंसर आएगा। तो क्या किया है यहाँ पर, अब मैं आपको सब, सबसे पहले समझा दूं, तो जेड का वैल्यू यहाँ पे वन हो जाएगा और वी का वैल्यू यहाँ पे क्या होगा, थ्री होगा, प्लस जेड का वैल्यू यहाँ पे वन हो जाएगा और आर का वैल्यू यहाँ पे बेटा, यहाँ पे क्या किया है, आर का वैल्यू फाइव हो जाएगा। अगर आप इनकी वैल्यू रखो तो जेड के वैल्यू वन, जे का वैल्यू यहाँ पे देखोगे नाइन और आर का वैल्यू हो जाएगा बेटा यहाँ पे क्या हो जाएगा, जे का वैल्यू नाइन और आर का वैल्यू फाइव, वन नाइन्टी फाइव। यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा वन नाइन्टी फाइव, तो वन नाइन्टी फाइव हो जाएगा। तो वन नाइन्टी फाइव दोनों के सम से तो नहीं आएगा, यहाँ पे दोनों के सम करने से वन नाइन्टी फाइव नहीं आएगा, तो वन नाइन्टी फाइव दोनों के सम करने से तो नहीं आएगा। ये अगर हम थर्टीन फिफ्टीन को सम करेंगे तो नहीं आएगा, लेकिन बेटा अगर हम थर्टीन को मल्टीप्लाई फिफ्टीन कर दें, थर्टीन थर्टीन फिफ्टी फाइव, तो यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई वन नाइन्टी फाइव आ जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे सम किया है, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया बेटा। कर सकता है पेपर में कोडिंग कर सकता है, आप इसको लेके चलो, ये कुछ मतलब नहीं है। यहाँ पे साइन प्लस दिया है तो ऐसा आप मिसिंग टर्म्स में जाओगे तो आप करते हो कि नहीं, प्लस को मल्टीप्लाई मान लेते हो, माइनस को प्लस मान लेते हो, आप मानते हो कि नहीं मानते हो।
आप मिसिंग टर्म्स में, मिसिंग नंबर में जब आप जाओगे तो आपको प्लस देगा, लेकिन आंसर उसका मल्टीप्लाई से आता है, आप उसको मल्टीप्लाई से आंसर देते हो। उसी तरह बेटा अगर यहाँ पे प्लस से आंसर नहीं आ रहा है तो यहाँ पे हम साइन को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे साइन क्या आ गया, मल्टीप्लाई बेटा, तो लेकिन हम प्लस में मल्टीप्लाई मान सकते हैं क्योंकि मिसिंग टर्म्स में इस तरह से आता है क्वेश्चन। जब आप मिसिंग फाइंडिंग मिसिंग वन का चैप्टर पढ़ोगे तो इस टाइप के क्वेश्चन आता है, एक में प्लस में दे दिया, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया तो बिल्कुल ये आ गया। तो देन बेटा हमारा क्वेश्चन क्या है आगे, यहाँ पे जेड प्लस जेड, यहाँ पे देखोगे जेड, यहाँ पे जेड प्लस जेड क्या होगा, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे जेड प्लस जेड से क्या दिया बेटा, क्वेश्चन मार्क दिया। अब जेड प्लस जेड, जेड का कितना बेटा वन, जेड मतलब one, one plus one is equal to two. या तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो वन आंसर आएगा या यहाँ पे टू आंसर आएगा। अब यहाँ पे टू आंसर हो सकता है मेरा, यहाँ पे एक्स बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा बेटा वन प्लस वन, क्योंकि दोनों तरफ सम है और बीच में मल्टीप्लाई है, दोनों तरफ सम है और बीच में मल्टीप्लाई है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं जो ये पहला समीकरण में प्लस है, दूसरा समीकरण में मल्टीप्लाई है और नेक्स्ट समीकरण में प्लस होगा, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन मिसिंग टर्म्स में मिलता है। तो हमारा आंसर क्या होगा बेटा, two two is equal to one plus one two is equal to answer क्या होगा, टू किसको कहते हैं बेटा, एक्स को कहते हैं। यहाँ पे आंसर क्या होगा बेटा, एक्स होगा। तो इस टाइप से हम इसका आंसर दे सकते हैं एक्स, मतलब ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। तो चलें बच्चे, यहाँ पे आपका क्लियर कॉन्सेप्ट हो गया होगा। तो आपको ये मान के चलना है, जो बी बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर ये हम प्लस क्यों मानेंगे, इसको मल्टीप्लाई क्यों मानेंगे, क्योंकि इसका वैल्यू दिया है बेटा, इसकी वैल्यू थ्री डिजिट में दिया है, जबकि इसके थ्री डिजिट में मल्टीप्लाई से आंसर आ रहा है, तो इसको मल्टीप्लाई मानना पड़ेगा आपको, क्योंकि मिसिंग टर्म्स में ही ऐसा क्वेश्चन का बनाता है और इस तरह की क्वेश्चन का आंसर हम लोग देते हैं पेपर में। तो इसलिए यहाँ पे दोनों का सम टू हो जाएगा और टू का मतलब यहाँ पर x होता है, टू का मतलब यहाँ पे वैल्यू बेटा x होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा x, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा और सही आंसर होगा।